नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनीत और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल व्लॉगर विनीत दोस्तों आज मैं आपको लेके आया हूँ मगरमच्छों के पास जी हाँ मेरे गाउं के पास में गाउं है दोस्तों वहाँ पे हैं मगरमच और छोटे मोटे मगरमच नहीं है दोस्तों बहुत बड़े-बड़े मगरमच हैं जिनकी लंबाई करीब 7-8 फिट तक है जी हां दोस्तों तो आज मैं दिखा रहा हूँ आपको मगरमचों की वीडियो तो दे अधेडी की धारा बैती हुई आ रही है और काफी दूर से आ रही है दोस्तों यह आ रही है आपके पीली बीच से जी हां पीली बीच में जो रिजर वॉयर है वहाँ से यह निकल रही है और बहुत आगे तक ही जाती है तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये पूरा खादर का इलाका है देखिए और यहीं पे ये है इधर पीछे नदी की दारा और इसी में पड़े रहते हैं दोस्तों मगरमच काफी सारे मगरमच है लोग उनके जानवरों पे भी हमला बोल चुके है जैसा कि यहां पे गाववालों ने बताया है तो वैसे ये मगरमच है दोस्तों शान पड़े रहते हैं मेरे धूप बगेरा सेकते हैं और कईबर ऐसा होता है कि जाड़ों के टाइम में जब ज्यादा जाड़े होते हैं और य Egyptian plower वो जो चड़िया होती है वो इनकी मित्र होती है और वो क्या करती है जब यह मूँ खोल के पढ़ जाते हैं मगरमच तो वो इनके मूँ में जो काई वगेरा जमी होती है या जो भी खाने वाने की चीजें अठकी रहती है दातों के बीच में वो उनकी सफाई करती है तो य एजिप्शन प्लोवर जो है आप नेट पर सर्च करके देखेंगे आपको सारी डिटेल इसकी मिल जाएगी तो यह है दोस्तों देखिये अगर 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 एक दम भी आबान सनाटा है यहां पर सिवाए चुडियों की आवाज के कोई आवाज नहीं सुनाई दे रही है दो देखें हैं यदि नहीं देखें हैं तो मैं आपको दिखाता हूं किस तरह के होते हैं यह आप मेरे पीछे देख रहा है यह पूरी मिट्टी का ठेरा है और मैं मिट्टी के बिल्कुल ठेरे के नीचे खड़ा हूँ ठीक है ना और यहां पर यह आप देखिए यह देखिए यह बरतन है दोस्तों, मिट्टी के बने हुए, यह देखिए, यह आप देखने हैं, यह देखिए, यह मिट्टी का बरतन है दोस्तों, यह आपके इस ठेरे में जमा हुआ है, वो देखिए, यह किसी तरह का कुल्लड है, या क्या है, मिट्टी का कुछ बना हुआ है, यह सब इ यह देख रहे हैं आप यह हो सकता है कि पुराने जमाने के रहे हो और इसी तरह के बहुत सारे यह मिट्टी के बर्तनों के अफ्षेश नीचे भी पड़े हुए हैं जमीन पे यह देखिए यह देख रहे हैं यह पता नहीं कब का बना हुआ होगा और यह यहां पे जम गया है यह देखिए तो काफी पुराना लग रहा है दोस्तों ऐसे तो इस तरह से अब यह हो रहा है यहां पर कटान किसी टाइम पर यह गाउं यहां पर रहा होगा और इस ठेरे में यह बर्तन वगएरा सब चिपके हुए हैं यह देखिए यह देख रहे हैं यह देखिए यह की चीज़ें यहां पे देखने को मिलती है मगरमच की हमारी खोज अभी भी जारी है दोस्तों और करेब हम एक से डेड़ किलो मीटर का सफर कर चुके हैं गर्मी हाला की थोड़ी ज्यादा है हो सकता है कि इसी वज़े से हमें मगरमच किनारे पे देखने को नहीं मिल रहे हैं और ज्यादा गर्मी में दोस्तों मगरमच जो है वो ठंडे पानी में चले जाते हैं और शाम के टाइम किसी टाइम यदि दिखाई दें चार बज़े या पांच बज़े के आसपास तो आज हम यहीं रुकेंगे और देखेंगे कि किस तरह से हमें मगरमच की वीडियो बनान कि दोस्तों मैं आपको बैक कैमरे से दिखाने की कोशिश करता हूँ यह देखिए यह देखना है यह मगरमच है और चोटा है यह अभी बड़ा नहीं है और इससे भी बड़े-बड़े मगरमच यहां पर देखने को मिले हैं अभी तक तो दोस्तों यह भागा नहीं है और थोड़ा सा मैं आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ और देखते हैं क्या होता है यह देखिए हिल रहा है देख रहे हैं दोस्तों यह बैठा हुआ है बड़े अराम से और छोटा बच्चा है दोस्तों यह बिल्कुल भी नहीं डर रहा है यह देखिए देख रहे हैं दाथ देखिए इसको दोस्तों अगर आपको दिखाई दे रहे हो तो कितने छोटे छोटे से बड़िया लग रहा है देखने में एक दम देख रहे हैं आप तो देखा दोस्तों बिल्कुल भी नहीं डर रहा है यह और बड़े अराम से लेटा हुआ है और पास जाने की कोशिश करता हूँ देखा कैसे मूँ फैला के पीछे की तरफ रहा है चला गया तो देखा दोस्तों आपने किस तरह ऐसे यहां पर यह मगरमच बड़े आराम से लेटे रहते हैं और लोकल के लोग तो बिल्कुल इनके पास चले जाते हैं इनने छू भी लेते हैं तो भी उन पर कोई फरक नही सब्सक्राइब कर दोस्तों अभी मगरमच की लोकेशन से मैं थोड़ा आगे बढ़ा ही था कि मुझे एक चीज और देखने को मिली जिए दोस्तों बहुत से लोगों ने केंचुली नहीं देखी होगी साप की जिए दोस्तों आज मैं अभी आपको दिखाता हूँ साप की केंचुली ये देख रहा हैं आप ये जमीन पर पड़ी हुई है साप की केंचुली है और दोस्तों ये जो साप होता है ये पगहिया कहलाता है हमारे इलाके में तो ये है दोस्तों देखिए ये देखिए दोस्तों ये है साप की केंचुली काफी बड़ा सांप रहा होगा और पगई आए दोस्तों यह देखिए तो इस तरह की चीज़ें अक्सर यहां देखने को मिल जाती है दोस्तों तो यह रस्ते में पढ़ी हुई थी मैंने सोचा आप लोगों को दिखाया जाए और यह है देखिए इसे मैंने यहीं लग रहा है देखने में तो यह है दोस्तों है आव साइब दे इस तेंस है यह थो कह विचार को अ यह थिक्वश्थिस थे शे चर्डस एंस अ Hey you, oh am I wrong? And now, yeah now, I lose now It's like my love, my love is out of now Mind you, and you, I'm none more than a dream So wait, yeah wait, can you even hold me away? तो दोस्तों वीडियोज को लाइक करते रहिए शेयर करते रहिए और कमेंट जरूर करिए क्योंकि कमेंट के मैं जवाब ज्यादा तर देता हूँ लोगों के आने वाले समय में और भी अच्छी वीडियोज लाने का मेरा प्रयास जारी रहेगा यूट्यूब चैनल व्लॉगर विनीत को सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल आइकन दबाएं ताकि आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन्स आपको मिल सकें सबसे पहले तो दोस्तों मुझे दीजे इजाजत नमस्कार